इश्क वाले आखों से आखों की बास समझ लेते हैं और सपने में मिल जाए तो मुलाका समझ लेते हैं रोता तो है आसमा भी जमी के लिए मेरे दोस्त पर दुनिया वालों इसे बरसा समझ लेते हैं पर दुनिया वालों इसे बरसा समझ लेते हैं कि लहू को रंग और जुनू को कलम बताने लगे, अपने ही शहर को शहरे सितम बताने लगे, ना जाने किसने छीन ली इन बच्चों के हाथों से मिट्टी, जो कल तक खिलोने बनाते थे वही आज बम बनाने लगे. बच्चे देश का भविस्य है, इनके लिए ताली बजा के आशिरवाद जेंगे, कि ये बच्चे आगे चल के कुछ अच्छे काम करें, दीख हैं, जितने भी अभी हमारे बॉर्डर पे नौजवान खड़े हैं, समझ लिजिए कि ये लोग हमारे देश के रक्षक हैं, और इन लिखूंगा कजरारे और चाल ढाल मदमास लिखूंगा, योवन किसी के नाम सदा और धरकन का एहसास लिखूंगा, पर भारत मा को दर्द हुआ तो चिखूंगा, चिलाओंगा, गली गली ले घूम घूम कर मागे गीत सुनाओंगा, और शमसीर बना कर कलम को अपने अगे का जयगान लिखूंगा, दुश्मन की छाती पर चड़कर जय जय हिंदुस्तान लिखूंगा, अगर अपने मिट्टी से हिंदुस्तान से प्रेम है तो इसमार जोर दारताली होनी चाहिए, क्या बात है, और कहना है, आओ जुकर सलाम करे उन्हें, जिन के हिश्य में ये मुकाम आता है, आओ जुकर सलाम करे उन्हें, जिन के हिश्य में ये मुकाम आता है, मर जाओ मिट जाओ, जिन के खून वतन की काम आता है, जिन के खून वतन के काम आता है, और अपने तेज से कौन-कौन प्यार करते वार हाथ उठा लिए, चब करते हैं ना, और कहना है वो रक्त नहीं पानी है और जो जय हिंद न बोले वो पाकिस्तानी है तो एक बार जोरदार ताली हो जाए और कहना है पत्थर को पीस कर कभी मेदा नहीं हुआ और अपने हिंदुस्तान को मिटा दे ऐसा पाकिस्तान माई का लाल पैदा नहीं हो तो एक बार जोरदार ताली हो क्या बात है, इसी को कहते हैं, कि हम अपने जान के दुश्मन को भी जान कहते हैं, हम अपने जान के दुश्मन को भी जान कहते हैं, मुहबबत के इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं, क्या बात है, अपने हिंदुस्तान के लिए जोड़ा ताली त